हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Ps Art YouTube channel पे। मेरा नाम है लीना जैन। आज का हमारा टॉपिक है बेस्ट चीप cloud hosting. तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि सबसे अच्छा और सस्ता cloud hosting कौन सा है। और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक डिस्काउंट लिंक मिलेगा जहां से परचेस करने पे आपको 77% का डिस्काउंट मिलने वाला है। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में ये डिस्काउंट लिंक आपको मिल जाएगा, आप इसके थ्रू जाके जो है डायरेक्टली परचेस कर सकते हैं। और ये लिंक यहाँ से आप चाहो तो देख के टाइप भी कर सकते हो, जैसा भी आप करना चाहे आपके पास दोनों ऑप्शन है। लेकिन इस लिंक के थ्रू जब आप जाके परचेस करते हो तो आपको मिलेगा यहाँ पर 75% का डिस्काउंट और कुछ केसेस में आपको 77% का भी डिस्काउंट मिल सकता है। वो डिपेंड करता है कि अभी जैसे मानसून ऑफर चला था तब 77% का डिस्काउंट था, नॉर्मली इस पे 75% का डिस्काउंट रहता है। ठीक है, अगर आप अभी थोड़े टाइम बाद ब्लैक फ्राइडे के टाइम पे, दिवाली के टाइम पे वगैरह देखो तो शायद हो सकता है यहाँ पे 77%, कोई गारंटी नहीं है, लेकिन हाँ हो सकता है। तो चलिए अब यहाँ पे जो है इस लिंक के थ्रू तो आप डिस्काउंट तो आपको मिल जाएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप आगे देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको बहुत सारी ऐसी चीजें बताना चाह रहा हूं जिसको सुनने के बाद आप इजीली डिसीजन ले पाओगे कि आपको कौन सा प्लान लेना चाहिए और cloud hosting क्यों जरूरी है। एक्चुअली में ये चीज जानना सबसे ज्यादा जरूरी है कि cloud hosting क्यों, मतलब इसकी रिक्वायरमेंट क्या, इसकी ऐसी रिक्वायरमेंट हो गई होती है जिस वजह से कि सभी लोग cloud hosting लेना तो चाहते हैं लेकिन बजट को सोच के कंफ्यूज हो जाते हैं और फिर बाद में cloud hosting ले नहीं पाते और जो परफॉर्मेंस उसको एक्चुअली मिलनी चाहिए उन लोगों को वो नहीं मिल पाती है। ठीक है, तो यहां पर हम बात कर रहे हैं cloud hosting hostinger की। गाइस देखो, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर हम एक अफोर्डेबल होस्टिंग की बात करें तो यहाँ पर जो है रहता है hostinger एक काफी अच्छा ऑप्शन रहता है। हालांकि ऐसा नहीं कि सिर्फ hostinger ही एक ऑप्शन है, हालांकि बड़ी बड़ी कंपनी जैसे ब्लू होस्ट वगैरह रहते हैं तो एक अच्छे ऑप्शन रहता है। लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं cloud hosting की, तो cloud hosting जो है वो आपको ब्लू होस्ट में नहीं मिलेगा, वो आपको hostinger में मिलेगा। ठीक है, तो उस केस में अगर हम बात करें यहाँ की cloud hosting की, तो गाइज एक अफोर्डेबल प्राइस में आपको जो है यहाँ पे cloud hosting मिल जाती है। तो चलो सबसे पहले हम ओपन कर लेते हैं यहाँ पे cloud hosting की जो पेज है उसको हम ओपन कर लेंगे। ये देखिए cloud hosting है और सीधा सीधा मैं आपको यहाँ बता देता हूं, देखो cloud hosting उन लोगों को लेना है जिनके पास लार्ज स्केल प्रोडक्ट्स है, मतलब लार्ज स्केल जो बिजनेस जो रन करते हैं उन लोगों के लिए होता है मेनली cloud hosting. अब यहाँ पर कितना लार्ज, देखो लार्ज का भी फर्क पड़ता है कितना लार्ज है ना। अभी हम यहाँ आ जाते हैं नीचे, फिलहाल एक बहुत बढ़िया ऑफर चल रहा है cloud hosting पे। यहां पर अगर हम बात करें cloud hosting में क्लाउड एंटरप्राइज प्लान पे, तो पहले ये पांच हजार निन्यानवे रुपए का प्लान था पर मंथ, अब ये ढाई हजार का हो गया, मतलब 54% डिस्काउंट हो गया यहाँ पे। ठीक है, सीधा आधा हो गया है, कहने का मतलब आधा से थोड़ा सा और ज्यादा डिस्काउंट हो गया है। तो अच्छी बात यह है कि आप अगर बहुत बड़ा बिजनेस रन करते हैं, काफी बड़ा बिजनेस रन करते हैं, तो उस केस में क्लाउड एंटरप्राइज की जरूरत पड़ती है और ऐसे में आपको यहाँ पर सीधा सीधा अच्छा खासा डिस्काउंट यहाँ मिल जाती है। ये जो 5399 यहाँ पे लिखा हुआ है, ये प्राइस तो कभी थी ही नहीं क्लाउड एंटरप्राइज की। एक्चुअली इसकी जो प्राइस थी वो पांच हजार निन्यानवे रुपए थे, ठीक है। तो पांच हजार निन्यानवे रुपए का जो क्लाउड एंटरप्राइज वाला प्लान था वो अब आपको मिल जाता है दो हजार पांच सौ रुपए में, और प्लस आपको थ्री मंथ्स एक्स्ट्रा भी मिल जाते हैं, ठीक है। तो मतलब एक्सपायरी डेट तीन महीने बाद आएगी, मतलब जैसे अगर आप एक साल के लोगे तो आपको बारह महीने प्लस थ्री मंथ्स और मिलेंगे, मतलब पंद्रह महीने बाद आपको आपका जो प्लान है वो एक्सपायर होगा, ठीक है। इसका मतलब यही होता है। वो चीज तो आपको hostinger में आप कोई भी प्लान लोगे तो आपको मिल जाएगा, एक्सेप्ट वन प्लान जो कि आपका शेयर्ड होस्टिंग में ये जो 69 वाला जो प्लान होता है, जो कि मैं कभी रिकमेंड भी नहीं करता हूँ ये प्लान कोई लोग, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्री डोमेन नहीं मिलता है, ठीक है। तो उल्टा ये और महंगा पड़ जाता है प्रीमियम वाले से, तो इसलिए सिंगल वाले प्लान में जो कभी किसी को रिकमेंड नहीं करता हूँ, लेकिन उसके अलावा सभी प्लान में आपको जो है फ्री डोमेन भी मिलेगा और प्लस थ्री मंथ मिलेगा, तो कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा आपको सस्ता पड़ता है। तो चलो फिर से चले जाते हैं हम cloud hosting में। देखो अब यहाँ पे जो हमारा प्लान है वो आप देख सकते हो 699, 999 और 2499। इसमें प्लान्स पे आने से पहले बता देता हूँ आपको, यहाँ पे आ, फ्री डोमेन मिलता है, फ्री वेबसाइट माइग्रेशन मिल जाता है, ठीक है, थ्री मंथ्स एक्स्ट्रा मिल जाता है, thirty day money back guarantee मिल जाती है। और अगर रिव्यूज वगैरह देख लें हम जल्दी से, तो ट्रस्ट पायलट का रिव्यू और होस्ट एडवाइस का रिव्यू आपको देखना, बाकी दोनों में आपको ध्यान नहीं देना है, ठीक है। हालांकि बाकी दोनों में भी रिव्यूज काफी अच्छे हैं, लेकिन मेनली जहां पर फ्रॉड नहीं होता है वो है होस्ट एडवाइस और ट्रस्ट पायलट। ना तो यहाँ पर कोई ज्यादा खराब रिव्यूज कर सकता है, एक से ज्यादा खराब रिव्यू एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू कर ही नहीं सकता, चाहे अच्छा डाले या खराब डाले। तो ट्रस्ट पायलट और होस्ट एडवाइस, होस्ट एडवाइस में सबसे ज्यादा भरोसा करता हूँ। यहाँ पर एक बंदा एक से ज्यादा रिव्यू किसी भी हालत में नहीं कर सकता, चाहे वो अच्छा डालना चाहे या खराब डालना चाहे, तो इसलिए बहुत फर्क पड़ता है। यहाँ पे रिव्यूज भी कम है इस वजह से, और ऊपर से यहाँ पर जो रिव्यू में अगर देखें बाकी सबके कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो यहाँ पर जो रेटिंग है वो 4.5 है, ठीक है। तो सबसे जेन्युइन रिव्यू जो है मैं आपको कहूंगा कहीं ना कहीं होस्ट एडवाइस का है, और होस्ट एडवाइस में जो भी रिव्यू आता है, ठीक है, उससे आप पॉइंट टू और जोड़ के देख लो, 4.7 का रिव्यू जो है वो एग्जैक्ट रिव्यू होगा अगर इसका हम एग्जैक्ट बात करें तो, क्योंकि होस्ट एडवाइस में भी लोग के दूसरी कंपनियां क्या होता है कि कॉम्पिटिटर्स जो होते हैं वो किसी और कंपनी के खराब रिव्यूज डालने की कोशिश किया जाता है। तो ऐसे में अगर हम देखें तो यहाँ पर 4.5 की जगह 4.6 या 4.7 एक एक्यूरेट रिव्यू निकल के आता है, ठीक है। तो चलिए अब ये भी बात हो गई। बाकी अगर हम नीचे आते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर हम बात कर सकते हैं, यहाँ पर cloud hosting के बारे में अगर आप थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ना वगैरह चाहते हो तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, कोई इशू नहीं है। हालांकि मैं सब कुछ इस वीडियो में समझाने वाला हूँ कि क्या क्या चीजें होती है, यहाँ पर कैसे डाटा सेंटर स्विच होते हैं, इंटीग्रेटेड कैशिंग, ये सब चीजों के बारे में बात करेंगे। और सर्वर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको काफी ज्यादा जगहों पर आपको सर्वर जो है वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। अब हम डिटेल में प्लान को थोड़ा समझते हैं।
कि एग्जैक्टली इन प्लान्स में होता क्या है। हम यहाँ पर ऊपर वाले इस चीज को समझेंगे, लेकिन एक बार हम चलते हैं नीचे, यहाँ पर हमें मिल जाते हैं सर्वर्स। तो अगर हम सर्वर देखोगे तो इन सभी कंट्रीज में UK, US, Singapore, Netherlands, India, China, यहाँ पर सब जगह जो है आपको ब्राजील में, यहाँ पर सब जगह आपको जो है इनका डाटा सेंटर जो है देखने को मिलता है। तो आप जहां से भी आप लेना चाहते हो वहां पे ले सकते हो, और मोस्ट केसेस में लोग इंडिया से ही लेते हैं, तो हाँ डेफिनेटली ज्यादा दिमाग नहीं लगाना, इंडिया से आप ले सकते हो। अब हमें इस प्लान में मिलता क्या है एग्जैक्टली, ठीक है। तो चलिए एक बार चलते हैं ऊपर और यहां पर हम देख लेते हैं क्लाउड स्टार्टअप, क्लाउड प्रोफेशनल और क्लाउड एंटरप्राइज। अब देखो क्लाउड होता है क्या, मैं आपको बताता हूं। यहां पर क्लाउड को समझना ज्यादा जरूरी है। अब एक कोई बिजनेस मान के चलो जो, जो मतलब साल महीने के करोड़ों में डील करते हैं या लाखों में डील करते हैं, ठीक है। अब मान लो कि एक बिजनेस है जो महीने के 50 लाख रुपए का प्रॉफिट बनाता है, वो कंपनी का हर घंटे में, हर मिनट में कोई ना कोई सेल होती है या फिर कोई सर्विसेज वगैरह, जो कुछ भी उनका सेल, जो कुछ भी वो करते हैं, हर घंटे में होता है, हर मिनट में होता है, है ना, तब जाके वो इतना अच्छा खासा प्रॉफिट बना पाते हैं। तो ऐसे में मान लो कि जहां से हमने होस्टिंग लिया है वो होस्टिंग थोड़े टाइम के लिए बंद हो गया। रीजन क्या है? सर्वर में आग लग गई, ठीक है, सर्वर क्रैश हो गया, सर्वर में आग लग गई, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता रहता है। और ये सब चीजें जो है बहुत कॉमन है, ऐसा नहीं है कि आ, हर कंपनी के साथ ये साल में मतलब 10-15 बार 20 बार होता है, ऐसा नहीं कह रहा हूं मैं। साल में हो सकता है एक बार होता होगा, साल में हो सकता है दो बार होता होगा, लेकिन मान लो कि अगर ऐसा हो गया तो सर्वर को ठीक होने में 5 से 6 घंटे भी लग सकते हैं, एक घंटा भी लग सकता है, एक दिन भी लग सकता है, लेकिन आपका बिजनेस तो चलता रहना चाहिए ना। आपको मतलब आपने पैसा दे रखा है, आपने उस हर एक घंटे हर एक मिनट के लिए आपने पैसा दिया है, है ना, जितना भी होस्टिंग कंपनी मांग रही है उतना हमने दिया है ना, तो बंद नहीं रहना चाहिए। कुल मिला कहने का मतलब ये कि अप टाइम जो है 100% होना चाहिए, ठीक है। और हमें नॉर्मली जो अप टाइम मिलता है वो 99.95% से लेके 99.97% तक का हमें अप टाइम देखने को मिलता है, ठीक है। तो वो सब हमें देखने को मिलता है वेब होस्टिंग में वगैरह, वर्ड होस्टिंग, वर्डप्रेस होस्टिंग वगैरह हमें ये देखने को मिलता है, लेकिन हमें cloud hosting में 100% का अप टाइम देखने को मिलता है, इसीलिए लोग cloud hosting लेते हैं। अब cloud hosting में होता क्या है, देखो यहां पर एक्चुअल में कोई बादल का कोई सीन नहीं है। <laughs> यहां पर एक्चुअल में होता यह है कि सर्वर्स का एक नेटवर्क होता है, है ना, बहुत सारे सर्वर्स को एक नेटवर्क में रखा जाता है। अगर एक सर्वर में आग लग गई तो दूसरे से आपका साइट उसी टाइम चलने लग जाएगा, मतलब पता ही नहीं लगेगा कि साइट कभी बंद भी हुई, आपको कोई सर्वर में आग भी लगी आपको पता नहीं चलेगा, जो कंपनी है उसको पता चलेगा लेकिन आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि आपकी साइट एक मिनी सेकंड के लिए बंद नहीं होने वाली है। दूसरे नेटवर्क से आपको मिल जाएगा। अगर मान लो कि दूसरे सर्वर में भी आग लग गई तो तीसरे सर्वर से मिल जाएगा, क्योंकि सब एक नेटवर्क में है ना, तो ये चलता रहेगा। ऐसा तो है नहीं कि पूरा नेटवर्क जल जाएगा, ऐसा होता नहीं है, है ना। तो पूरा का पूरा जो एक नेटवर्क है आपके होस्टिंग को हमेशा चालू रखेगा, तो इसीलिए लोग जो है वो cloud hosting लेते हैं। सिंपल भाषा में मैंने आपको ये बताया, इसके पीछे बहुत सारी चीजें हैं <laughs> ठीक है, लेकिन सिंपल भाषा में यही इतना ही, एक कॉमन मैन को इतना ही समझना, बाकी जो समझना वो उस कंपनी के सर्वर के एडमिन को समझना है, उसके अलावा किसी को कोई लेना देना नहीं होता है इससे ऊपर की चीजों के। अब प्लान्स की बात करते हैं, ठीक है, जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है वो है प्लान। कोई भी प्लान ले लो, 300 वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हो। सिंपल सी बात है, 300 वेबसाइट आप हर प्लान में होस्ट कर सकते हो, ठीक है। बेसिक चीजें, कुछ भी समझने की जरूरत नहीं यहाँ पर। यहाँ पर आपको कोई डाउट नहीं। अब 300 वेबसाइट होस्ट करने की जरूरत किनको पड़ती है? बड़े बड़े मल्टीनेशनल कंपनीज को भी एक cloud hosting पे 300 वेबसाइट होस्ट करने की जरूरत तो नहीं पड़ती है। तो कहने का कहने का मतलब यह है, 300 वेबसाइट सिर्फ दो तरह के लोगों को जरूरत पड़ती है। एक तो वो लोग जो कोई इंस्टीट्यूट रन करते हैं, ठीक है, जहां पर स्टूडेंट्स आते हैं, उन सभी स्टूडेंट्स को एक डोमेन फ्री में दे दो और उनको होस्टिंग, इस होस्टिंग के अंदर सबको डाल दो, है ना। तो इंस्टीट्यूट्स के लिए ये बहुत ही अच्छा है। अगर आप एक इंस्टीट्यूट रन कर रहे हो तो आंख बंद करके cloud hosting ले लो, क्योंकि सभी स्टूडेंट्स को अच्छा परफॉर्मेंस भी मिलेगा और आपका पैसा भी बच जाएगा, ठीक है। तो ये एक बेसिक सा काम है जो हर इंस्टीट्यूट को करना चाहिए। अब दूसरी चीज, 200 जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज, मतलब यहां पर आपको मिल रहा है एनवीएमई एसएसडी, है ना, सिंपल एसएसडी नहीं है, एनवीएमई एसएसडी, जो कि एसएसडी से भी ज्यादा फास्ट होता है और ऊपर से 200 जीबी भी आपको यहाँ पे स्टोरेज मिल जाता है, वो भी एसएसडी स्टोरेज। एसएसडी स्टोरेज 200 जीबी काफी महंगा होता है, है ना। तो वो आपको, और ऊपर से एनवीएमई भी होने की वजह से और भी ज्यादा महंगा हो जाता है, लेकिन आपको यहाँ पे 200 जीबी एसएसडी स्टोरेज मिलता है। तो आपके इंस्टीट्यूट पर चाहे स्टूडेंट्स हो या फिर आप एक अच्छा खासा क्लाउड, एक अकेला बंदा भी cloud hosting लेता है, ऐसा नहीं है कि मेरा खुद का cloud hosting है, है ना, और सिर्फ एक वेबसाइट रन करता हूं मैं अपने cloud hosting में, क्योंकि मुझे पता है कि उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, उस एक वेबसाइट की वजह से मेरे को कमाई कितनी हो रही है वो मैं जानता हूं, ठीक है। इसलिए सिर्फ एक वेबसाइट को रन करने के लिए मैंने पूरा का पूरा cloud hosting ले रखा है, वो भी क्लाउड प्रोफेशनल, ठीक है। क्लाउड एंटरप्राइज की तो मुझे जरूरत नहीं है, डेफिनेटली मुझे इतनी जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ क्लाउड प्रोफेशनल की मुझे जरूरत है, मेरा इससे काम नहीं बनेगा, है ना। तो वो रीजन बताऊंगा मैं आपको, आगे रीजन बताऊंगा इसका, ठीक है। अब ये हो गई बात 200 जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज। 200 जीबी में आप एक वेबसाइट भी रन कर सकते हो, 200 जीबी में आप 200 वेबसाइट्स भी रन कर सकते हो। 300 वेबसाइट थोड़ा ज्यादा हो जाता है, है ना, 300 वेबसाइट को कोई यूज करने वाला नहीं है, तो 200 वेबसाइट 200 जीबी में आराम से रन हो जाते हैं, ठीक है। अब आता है 3 जीबी रैम, ठीक है। फर्क जो आता है वो मेन फर्क ही रैम और कोर सीपीयू का, सारा खेल ही cloud hosting में रैम और कोर सीपीयू का है, बाकी सब चीजें तो कोई भी प्रोवाइड करा देता है, है ना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती बाकी सारी चीजों को प्रोवाइड करा पाना, ठीक है। अब यहां पर हम रैम के बारे में इसलिए सबसे लास्ट में बात करेंगे, बाकी चीजों को जल्दी से निपटा देते हैं। डेली बैकअप्स होना ही चाहिए cloud hosting में, डेली बैकअप इज कंपलसरी, है ना। तो cloud hosting में कभी आपको कोई डाटा का नुकसान नहीं होता, लेकिन डेली बैकअप भी होना चाहिए, क्योंकि पे हम ज्यादा कर रहे हैं ना, इतना पे करने में तो हमें पूरा सर्वर हमारे घर में रख के जाना चाहिए। <laughs> ज्यादा हो गया, लेकिन हाँ ठीक है। आ, यहाँ पर जो है डेली बैकअप जो है हमको आ, मिलना ही चाहिए। फ्री ईमेल आईडीज है, अनलिमिटेड फ्री एसएसएल है, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, ठीक है, फ्री डोमेन है, और क्लाउडफ्लेयर का, क्लाउडफ्लेयर का सीडीएन तो नहीं है, सॉरी, वो ब्लू होस्ट में मिलता है आपको क्लाउडफ्लेयर का सीडीएन। यहाँ पर जो है आपको Hostinger का सीडीएन मिल जाता है, खुद का अपना खुद का सीडीएन है और डेडिकेटेड आईपी एड्रेस है। डेडिकेटेड आईपी एड्रेस मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत कोई रिक्वायर्ड चीज होती है, लेकिन हाँ जब आप cloud hosting लेते हो तो डेडिकेटेड आईपी एड्रेस भी आपको देना चाहिए, ये कंपनी की रिस्पॉन्सिबिलिटी, हालांकि आपको जरूरत हो ना हो, मिलना चाहिए, ठीक है। बाकी अगर हम देखें तो यहाँ पर आपको जो है बहुत सारे स्टेजिंग टूल वगैरह देखने को मिल जाता है और आपको यहाँ पे ई कॉमर्स वेबसाइट के लिए जीरो ट्रांजैक्शन फीस देखने को मिल जाती है और हु इज प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाता है, यानी कि डोमेन प्राइवेसी देखने को मिल जाती है आपको, जिससे कोई पता नहीं लगा पाएगा आपका डोमेन किस नाम से रजिस्टर्ड है, और एनहांस डीडीओएस प्रोटेक्शन आपको देखने को मिल जाता है। जो जरूरी चीजें है वो मैंने आपको बता दी, बाकी सारी चीजें तो हो नहीं हो कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला किसी को, ठीक है। तो जो जरूरी चीजें थी वो ये थी। अब हम बात करते हैं तीन जीबी रैम और टू कोर सीपीयू का। गाइस देखो अभी आपके सामने एक लैपटॉप होगा, उसके अंदर एक सीपीयू होता है, है ना। आपको पता है कि उसकी पावर कितनी है, आप गेम खेल पा रहे हो, आप इंटरनेट चला पा रहे हो, आप कोडिंग कर पा रहे हो, आप ना जाने क्या क्या कर पाते हो उसमें। एक लैपटॉप के अंदर आप ना जाने कितनी सारी चीजें करते हो, मूवीज देख लेते हो, सब कुछ कर पाते हो, और आपके पास एक ही सीपीयू है। यहाँ पर आपको दो सीपीयू मिल रहा है, तो आप सोच रहे हो कितना पावर होगा इसमें। पैसा इसी चीज का लगता है, ये जो टू कोर सीपीयू है ना, इतना सारा पैसा जो हमसे लिया जाता है, ये सेवन हंड्रेड रुपीज जो लेते हैं, ठीक है, वो इसी बात का लिया जाता है, है ना। आ, थोड़ा सा पैसा यहाँ पर बाकी सब चीजों का मिला के अगर हम मान के चलते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमसे लिया जाता है सेवन हंड्रेड रुपीज, तो तीन सौ रुपए इन बाकी सब चीजों के, लेकिन बचे हुए चार सौ रुपए जो होते हैं ना, वो सिर्फ टू कोर सीपीयू और थ्री जीबी रैम का होता है, है ना। तो वो फर्क है जो हमें समझना होता है। तो ये जो पावर आपको जनरेट करके देगा ना, उसकी कोई मतलब आप इसको अंदाजा नहीं लगा सकते हो। और थ्री जीबी रैम बहुत ज्यादा होता है, थ्री जीबी रैम बहुत ज्यादा होता है। और cloud hosting की अगर हम बात करें तो थ्री जीबी रैम इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन अगर नॉर्मली हम एक शेयर्ड होस्टिंग या वर्डप्रेस होस्टिंग की बात करें, खासकर की वर्डप्रेस होस्टिंग, क्योंकि वर्डप्रेस होस्टिंग के अंदर हमें डेडिकेटेडली मिलता है रैम, मतलब हमारे अलावा कोई भी उस रैम के साथ शेयरिंग नहीं कर रहा है, है ना। Cloud hosting में भी हमारे रैम के साथ कोई शेयरिंग नहीं करता, लेकिन शेयर्ड होस्टिंग में रैम को लोग शेयर करते हैं, कोर सीपीयू को लोग शेयर करते हैं, है ना। तो इसलिए शेयर्ड होस्टिंग बहुत सस्ता होता है क्योंकि उसमें एक शेयरिंग होती है, लेकिन वर्डप्रेस होस्टिंग और cloud hosting में कोई शेयरिंग नहीं होती है। हाँ, तो वो चीज एक काफी मतलब अच्छी बात होती है। तो यहाँ पर जो है तीन जीबी रैम डेडिकेटेडली हमको मिलता है, टू कोर सीपीयू भी डेडिकेटेडली हमको मिलता है। तो टू कोर सीपीयू जो होता है ना, ये फर्क लेके आता है एक वर्डप्रेस होस्टिंग में और cloud hosting में। और cloud hosting का अपने आप डेफिनेशन तो मैंने आपको बता ही दिया, एक सर्वर्स का एक नेटवर्क होता है। वर्डप्रेस का होस्टिंग में अंदर सर्वर्स का नेटवर्क नहीं होता है, एक सिंगल सर्वर में ही होता है, बस चीजें डेडिकेटेड होती है, है ना। तो अब टू कोर सीपीयू होने की वजह से हमको एक गजब का पावर देखने को मिलता है हमारे जो हमारी वेबसाइट हम उसमें रन करते हैं। भले आप एक वेबसाइट रन करो, भले आप सौ वेबसाइट रन करो, भले दो सौ वेबसाइट रन करो, आपको एक गजब का डिफरेंस देखने को मिलेगा compare to WordPress hosting and shared hosting, ठीक है। अगर आप एक वेबसाइट, दो वेबसाइट या पचास वेबसाइट अगर आप होस्ट करोगे तो आपके पचास वेबसाइट ऐसे रन होंगे ना, आपको मजा आ जाएगा उसको देख के। पचास वेबसाइट से ऊपर जाते आते तो यार आप ये समझ लो ना कि शेयर हो रही है बहुत सारी चीजें, है ना, तो इसलिए शेयरिंग बढ़ जाती है। पचास वेबसाइट तक आपको गजब का परफॉर्मेंस जो है वो देखने को देखने को मिलता है। उसके बाद जो है आपको वर्डप्रेस होस्टिंग जैसा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। जैसे ही दो सौ वेबसाइट पार हो जाएगा फिर तो मैं कहूंगा कि आप यूज मत करो, क्योंकि ये वाला प्लान उसके बाद इतना सही नहीं रहेगा यूज करने के लिए। फिर हम आते हैं क्लाउड प्रोफेशनल में। जैसे ही आपको 200 वेबसाइट से ऊपर की रिक्वायरमेंट हो जाती है तो हम आ जाते हैं क्लाउड प्रोफेशनल में, जो कि मेरा सबसे फेवरेट है, क्योंकि मैं मैं खुद जो है वो रन कर रहा हूँ क्लाउड प्रोफेशनल पे, और मेरे सिर्फ एक वेबसाइट है, ठीक है, एक ही वेबसाइट रन करता हूँ, ई कॉमर्स वेबसाइट है वो मेरा, और साथ में मैं उसमें टाइम टू टाइम ब्लॉग को अपडेट करता रहता हूँ, ठीक है। तो ई कॉमर्स वेबसाइट है जिसके अंदर मेरे पास 1500 से भी ऊपर प्रोडक्ट्स हैं, है ना, 1500 से ऊपर प्रोडक्ट्स रन करता हूं। तो उस सारे प्रोडक्ट्स को मतलब सेल्स तो बहुत ज्यादा होती है, ट्रैफिक अच्छा खासा आता है, ठीक है। तो इसलिए जो है मेरे को क्या चाहिए, यहाँ पर जो फोर कोर सीपीयू और सिक्स जीबी रैम की जरूरत है। हालांकि मैं चाहता हूं कि अगर मेरा ये एट जीबी रैम होता थोड़ा सा बेटर होता, लेकिन हाँ सिक्स जीबी रैम सफिशिएंट है और मुझे आज तक कोई दिक्कत आई नहीं है। मैं सोच रहा था कि अगर hostinger के पास एक एट जीबी रैम वाला प्लान होता तो मुझे कभी भी इस प्लान में जाना ही नहीं पड़ता, कभी भी। अगर दो साल बाद मुझे इस प्लान को चेंज करना पड़ेगा क्लाउड पर, क्योंकि ट्रैफिक और ज्यादा बढ़ जाएगा, ठीक है, तो मुझे और बेटर परफॉर्मेंस की जरूरत पड़ेगी, तब मुझे इस प्लान में आना पड़ेगा, है ना। लेकिन अगर तब तक कि अगर बीच में कोई एट जीबी रैम वाला प्लान आ जाता तो मैं और भी ज्यादा खुश हो जाता। लेकिन हाँ ठीक है, अभी के डेट में अगर बात करूं तो मुझे चार जीबी रैम की भी जरूरत नहीं पड़ रही है। दो जीबी दो जीबी रैम कभी यूज आता ही नहीं है। ये छह जीबी रैम में से जो दो जीबी रैम है ना, हमेशा फ्री पड़ा रहता है, कभी रिक्वायरमेंट नहीं होती है। कभी कभी तो दो जीबी रैम से भी काम हो जाता है, है ना, तीन जीबी रैम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। लेकिन फिर भी एक जब हमारे साइट पे सबसे ज्यादा ट्रैफिक एक साथ बहुत ज्यादा जब ट्रैफिक आता है ना, तो तब चार जीबी रैम तक यूज कर लेता है। तो वो चीज जो है उस वजह से मैंने छह जीबी रैम वाला ये प्लान ले रखा है। और गाइस फोर कोर सीपीयू है, कमाल का परफॉर्मेंस है गाइस, कमाल का परफॉर्मेंस। आप इमेजिन नहीं कर सकते, आप कभी लेके देखना तभी आप इसका पावर को जो है, आप एग्जैक्टली इसके पावर को आप तभी समझ पाओगे जब आप इसको एक्चुअल में लोगे, है ना। तो गजब का पावर है, तो आप इसका यूज कर सकते हो। चार चार सीपीयू है, मान लो कि आपके पास चार लैपटॉप पड़े हुए, वैसी बात हो जाएगी, है ना। तो वैसा पावर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और ऊपर से आपको यहाँ पर टू फिफ्टी जीबी का एनवीएमई एसएसडी स्टोरेज भी मिल जाता है, यानी कि आपका एसएसडी स्टोरेज भी यहाँ पे बढ़ गया है। तो अब आप जो है ढाई सौ वेबसाइट्स को इसमें आराम से रन कर सकते हो, ठीक है। यहां पर मैंने क्या कहा था, दो सौ वेबसाइट होते ही आपको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि उसके बाद तो भले ही रैम और सीपीयू भले ही फ्री पड़ा हो, स्टोरेज तो बढ़ जाएगा ना, एक जीबी स्टोरेज हर वेबसाइट के लिए, है ना, तो उस हिसाब से स्टोरेज बढ़ जाएगा। लेकिन यहाँ पर आप ढाई सौ जीबी स्टोरेज है तो आप ढाई सौ वेबसाइट्स को आराम से इसमें होस्ट कर सकते हो। अब इससे भी ऊपर वाले प्लान में अगर हम आते हैं तो तीन सौ वेबसाइट पूरा होस्ट हो सकता है, क्योंकि तीन सौ जीबी का स्टोरेज मिलता है, बारह जीबी रैम है, जो कि आप ये समझ लो कि पूरा गांव बसा सकते हैं इसमें, <laughs> ठीक है। तो डेफिनेटली ये काफी एक पावरफुल प्लान रहता है, लेकिन उन लोगों के लिए है जो मल्टीनेशनल कंपनीज वगैरह रन करते हैं, जिनके साइट फ्लिपकार्ट और अमेजोन, हालांकि फ्लिपकार्ट और अमेजोन के लिए तो फिर भी ये कम है, फ्लिपकार्ट और अमेजोन के लिए इससे भी बड़े पा, ज्यादा पावर चाहिए होता है, ठीक है। वो लोग तो फिर अपना डेडिकेटेड सर्वर यूज करते हैं, पूरा का पूरा डाटा सेंटर होता है उनके पास, ठीक है, तो वो एक अलग चीज होती है। आ, लेकिन एक मान के चलो एक एवरेज जैसे कि कोई कंपनी हो, विप्रो जैसी कोई कंपनी हुई, ठीक है, उन लोगों के लिए ये वाला जो प्लान है वो काफी मतलब सही रहेगा, ठीक है। तो ये था पूरा मतलब कहानी एक best cheap cloud hosting का। हालांकि आपको इसको चीप तो नहीं लग रहा होगा, लेकिन इस प्राइस रेंज पर आपको ये कॉन्फ़िगरेशन काफी चीप पड़ता है, है ना। साथ में आपको फ्री डोमेन मिलता है, आपको यहाँ पर जो है थ्री मंथ्स का एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है और बाकी सारे जो चीजें हैं, या हालांकि आपको ऐसा लगा, मैंने जैसा कि इन सब चीजों को बहुत छोटी बात करके बोल दी, लेकिन अगर इन सब चीजों का आप अलग से परचेस करने जाओगे गाइस, तो मैं कहूंगा कि आपको महीने के कम से कम पंद्रह हजार रुपए लग जाएंगे, है ना। लेकिन होस्टिंग कंपनी का काम होता है कि अगर इतना पैसा लेते हो तो ये सब चीज देनी चाहिए। अगर होस्टिंग कंपनी दे रही है तब तक तो कोई बड़ी चीज नहीं है, लेकिन खुद से अगर लेने जाओ तो ये सारी चीजें बहुत ही बड़ी है। अगर आप इसको जाओगे ना, जीरो परसेंट ट्रांजैक्शन फीस, महीने के आपके लाखों रुपए बचते हैं इस एक छोटी सी चीज की वजह से। तो हाँ, डेफिनेटली ये आपके लिए एक बहुत ही अच्छा प्लान रह सकता है। तो गाइज cloud hosting की ये थी सारी कहानी। और यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप cloud hosting लेते हो, अगर आप एक बिगिनर हो, पहली बार आप ले रहे हो, आपको पता नहीं है कि ट्रैफिक आपके पास कितना आने वाला है, तो क्लाउड स्टार्टअप लो। और जैसे मेरे को जैसे पता है कि मेरा ट्रैफिक कितना रहता है, एक टाइम में कितना ट्रैफिक आता है मेरे, मतलब एक घंटे में मेरे पास कितना ट्रैफिक आता है, तो उस हिसाब से मेरी रिक्वायरमेंट तो क्लाउड प्रोफेशनल से नीचे हो ही नहीं सकती है, ठीक है। और क्लाउड एंटरप्राइज तो डेफिनेटली अगर आप एक अच्छा खासा एमएनसी वगैरह चला रहे हो या फिर आपका एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट है जिसमें बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स है, ठीक है, तो उस केस में क्लाउड एंटरप्राइज आपके लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये कोई बहुत बड़ा नहीं है। अगर आप एक बहुत बड़ा इंस्टीट्यूट चला रहे हो तो आपके लिए ढाई हजार रुपए मतलब ढाई रुपए के बराबर ही होता है, है ना। तो इसलिए आप ये वाला प्लान लोगे तो आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो ज्यादा खुश रहेंगे और ज्यादा लोगों को आपके इंस्टीट्यूट को वो लोग रिकमेंड भी करेंगे। तो गाइज ये था पूरा वीडियो हमारा cloud hosting पे, best cheap cloud hosting पे। तो अब आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से आपको कौन सा प्लान लेना है। बिगिनर हो तो क्लाउड स्टार्टअप, क्लाउड प्रोफेशनल तब लेना है। जब आप एक साल आप क्लाउड क्लाउड स्टार्टअप को जब आप एक साल यूज कर लोगे तो उसके बाद आप क्लाउड प्रोफेशनल पे शिफ्ट हो सकते हो। ठीक है, तो उम्मीद है कि आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। फिर भी अगर आपके कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं आगे कोई वीडियो अपलोड कर दूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आगे भी मिलते रहे। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इसे लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि मैं नेक्स्ट कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।